आज की वीडियो में आपको जानकारी मिलने वाली है NODULAR SCABIES, यानी स्कैबेज होता क्या है, स्कैबेज होने के मुख्य कारण क्या होते हैं, इसमें किस प्रकार के लक्षण दिखाई देते हैं और इसका किस प्रकार से डॉक्टर के द्वारा ट्रीटमेंट किया जाता है, उनकी संपूर्ण जानकारी हिंदी में आपको मिलने वाली है। तो यहाँ पे सबसे पहले बात करेंगे स्कैबेज। स्कैबेज जो कि हमारी त्वचा में काफ़ी ज़्यादा जलन होने लगती है या खुजली होने लगती है या चकत्ते उत्पन्न होने लगते हैं, तो वो स्कैबेज के जो है वो लक्षण दिखाई देते हैं। ये समस्या सार्को सार्कोप्टस स्कैबिया जो कि एक तरह का माइट्स होता है, यानी छोटा कीड़ा होता है। यहाँ पे आप इमेज में देख रहे हैं जिसके लगभग आठ पैर होते हैं, यानी ये आठ पाँव वाला छोटा कीड़ा होता है जो कि हमारी स्किन में ब्रो बना के यानी बिल बना के हमारे स्किन के अंदर चला जाता है और वहाँ पे ले यानी एग को वहाँ पे छोड़ता है और ये की संख्या धीरे धीरे ये बढ़ती जाती है। ये होता है एक से चार दिनों के अंदर ये हमारी पूरी बॉडी में फैल सकती है। अगर बात करें स्कैबेज जिनको हो जाता है, अगर कोई व्यक्ति उनके संपर्क में जाता है या उनके कपड़े पहनता है या किसी के फैमिली में ऐसे किसी को स्कैबेज की प्रॉब्लम है तो वहाँ पे उसके पूरे परिवार को स्कैबेज होने का खतरा रहता है। अगर हम बात करें इसमें किस प्रकार के जो है सिम्टम्स अपीयर होते हैं, तो इसमें जो मेनली सिम्टम्स देखे गए हैं जिस जगह पे, क्योंकि ये ज़्यादातर जो इनमें खुजलाहट होती है या जलन होती है या फफोले पड़ते हैं वो रात के टाइम पड़ते हैं। और यहाँ पे आप देख रहे हैं कुछ फफोले इस टाइप के पड़ने लगते हैं, जैसे कि आप जैसे कि गांठनुमा हो जाते हैं धीरे धीरे, और वहाँ की चमड़ी जो है काफ़ी ज़्यादा सख्त हो जाती है। चकते पड़ना कुछ इस प्रकार से चकते पड़ने लगते हैं। और जब आप उस जगह पे, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा खुजलाहट होती है, जब आप उस जगह पे खुजलाहट करते हैं तो वहाँ पे घाव बन जाते हैं, जख्म होने लगते हैं। त्वचा जो है वो वहाँ की रीजन की काफ़ी ज़्यादा मोटी हो जाती है और ये कई जगह पे पाए जा सकते हैं। जैसे कि अब हम बात करें तो ये पूरी बॉडी में कहीं पे भी पाए जा सकते हैं। और मेनली जेनाइटल ऑर्गन हुआ, जैसे कि पेनिस हुआ, टेस्टिस हुआ, उस रीजन पे भी जो है स्कैबेज जो है इन्फेक्शन है, यानी स्कैबेज के जो माइट्स होते हैं उनके द्वारा जो है वो संक्रमण होता है। अगर हम बात करें इसके कॉज के, तो मेनली इसके कारणों की बात करें तो हमने सबसे पहले ही बता दिया है कि स्कैबीज जो कि एक माइट्स होता है उसके द्वारा स्कैबेज हमारी बॉडी में पहुंचता है। अब ये माइट्स कहाँ से आते हैं, क्योंकि माइट्स जो होती है, क्योंकि आप इन माइट्स को अगर देखेंगे तो ये छोटे-छोटे आठ पैरों वाले माइट्स होते हैं, यानी कीड़े होते हैं, जो कि अगर आपकी बॉडी के बाहर भी हैं तो ये लगभग एक से तीन दिन तक ज़िंदा रह सकते हैं। अगर बात करें स्कैबीज के माइट्स के द्वारा त्वचा में फैलती हैं, क्योंकि ये हमारी त्वचा में एंटर कर जाते हैं इंटरनल साइड पे, और वहाँ पे ये धीरे-धीरे अंडे यानी वहाँ पे इनका प्रोडक्शन होता है, रिप्रोडक्शन होता है कह सकते हैं। तो वहाँ पे ये अपने अंडों को छोड़ते हैं और उस जगह पे काफ़ी ज़्यादा ईचिंग होने लगती है और ये कंडीशन ज़्यादातर रात में शो होती है। अगर scabies से जो भी व्यक्ति पीड़ित होता है उसकी त्वचा में हमेशा जलन रहेगी, उस पार्ट पे वहाँ पे खुजलाहट रहेगी, वहाँ पे चकते पड़ सकते हैं, वहाँ पे फफोले आ सकते हैं, वहाँ पे गांठ छोटी सी बन सकती है जो कि नोडुलर टाइप की गांठ होती है, जो कि पेनिस रीजन पे या स्क्रोटम रीजन पे या हमारे बॉडी पे कहीं भी बन सकता है। जैसे कि यहाँ पे आप देख रहे हैं इस इमेज में कुछ इस तरह से scabies जो होता है यानी माइट्स जो होती है वो कुछ इस तरह से हमारी बॉडी के अंदर एंटर करती है और हमारी बॉडी में ये काफ़ी ज़्यादा एंडो को छोड़ती है। जैसे यहाँ पे आप इमेज नीचे साइड में देख रहे हैं, ये अंडों को अपनी ये छोड़ती है और वहाँ पे धीरे-धीरे उस पार्ट को अफेक्ट करती है और ये धीरे-धीरे हमारी बॉडी में कई जगह पे पहुँच जाती है। इसमें अगर कुछ जो कि बूढ़े बंदों में देखा गया है, बच्चों में देखा गया है ऐसी प्रॉब्लम, बूढ़ों में क्या होता है उस समय उनकी, क्योंकि जब इंसान बूढ़ा हो जाता है तो उसकी इम्यूनिटी पावर है जो होती है वो काफ़ी ज़्यादा वीकनेस होती है, यानी काफ़ी ज़्यादा वीक हो जाती है, तो उस कंडीशन पे जो है scabies होने के काफ़ी ज़्यादा चांसेस होते हैं। ओल्ड एज की बात करें तो जितने भी बूढ़े हैं उनमें भी काफ़ी ज़्यादा चांसेस होती हैं scabies होने के। अगर बात करें हम इसके मेनली ट्रीटमेंट की, यानी किस प्रकार से इसकी आप ट्रीटमेंट कर सकते हैं या डॉक्टर के द्वारा किस प्रकार से इसकी ट्रीटमेंट की जाती है, तो इसमें कई सारे लोशन यूज़ किए जाते हैं जो कि इंसेक्टिसाइड नेचर के होते हैं, यानी कीड़े मकोड़ों को मारने के लिए पेस्टिसाइड कह सकते हैं, जो कि कीड़े मकोड़ों को मारने के लिए उपयोग की जाती हैं, उस तरह के लोशन यूज किए जाते हैं। इसमें टैबलेट भी यूज की जाती है scabies, एंटी scabies के विरुद्ध। कुछ एंटी हिस्टामिन कैटेगरी की medicine भी यूज की जाती है, जिससे जो जिस पार्ट पे अगर खुजलाहट हो रही है, जलन हो रही है, उसको कम करने के लिए दी जाती है। तो इसमें हम सबसे पहले बात करेंगे क्रीम और लोशन के बारे में, जो कि परमेथ्रिन क्रीम 5% में आती है। ये काफ़ी ज़्यादा अच्छी मानी जाती है scabies के ट्रीटमेंट के लिए। मैलाथियन लोशन आती है, क्रोटामिटॉन जो कि लोशन फॉर्म में आती है। तो इनमें से आप कोई भी एक क्रीम अथवा लोशन यूज कर सकते हैं अगर आपको ऐसी प्रॉब्लम दिखे तो। अगर बात करें हम अदर ट्रीटमेंट की, तो इसमें जो मुख्य रूप से टैबलेट दी जाती है वो होती है एवरमेक्टिन की टैबलेट दी जाती है। ये टैबलेट काफ़ी ज़्यादा यूज की जाती है अगर scabies की प्रॉब्लम हो। ये टैबलेट आर एक्स प्रिस्क्रिप्शन है, यानी रजिस्टर मेडिकल प्रैक्टिशनर के द्वारा ही आपको ये medicine जो है वो प्रिस्क्राइब करके मिलेगी। अदर ट्रीटमेंट की बात करें तो कुछ अदर ट्रीटमेंट जैसे कि जैसे कि वहाँ पे खुजलाहट होती है, जलन होती है, तो वहाँ पे एंटी हिस्टामिनिक या एंटी एलर्जी कैटेगरी की medicine दी जाती है, जिससे कि वहाँ पे जो जलन होती है या खुजली हो रही है उसको कम करने के लिए। तो उसमें वहाँ पे आप सिटर्जिन दे सकते हैं, लीवोसिटर्जिन दे सकते हैं, लोटाडिन दे सकते हैं। तो ये medicine आप उपयोग कर सकते हैं अगर ऐसी प्रॉब्लम है तो।
दोस्तों आई होप ये जानकारी आप लोगों को अच्छी लगी हो। अगर ये जानकारी आप लोगों को अच्छी लगी हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए। अगर ऐसे और वीडियो चाहिए तो हमें comment करके ज़रूर बताएं। थैंक यू दोस्तों।